दोस्तों, जय श्री राम, जय बागेश्वर धाम सरकार, जय जय हनुमान, जय सन्यासी बाबा की दोस्तों किसी भी शनिवारों और एक कपूर से चुपचाप करें उपाएं जो मांगोगे मिलेगा दोस्तों, आज का ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही खास वीडियो होने वाला है, क्योंकि आज के वीडियो में आपको पूगेश्वर धाम सरकार के द्वारा बताये गए लॉंग और कपूर के बहुत ही चमतकारिक और काफी आसान उपाएं के बारे में आपको बत घर में सुक शानती आएगी और हनुमान जी महाराज की कृपा हमेशा आपके और पूरे परिवार के उपर बनी रहेगी दोस्तों देखिए अगर आप हनुमान जी महाराज को मानते हैं उनकी पूजा करते हैं या उन्हें सच्चे दिल से चाहते हैं तो नीचे कमेंट बॉक्स में जय श्री राम या जय बाउस्वधाम सरकार जरूर लिख दें जिससे की आपकी हर मनोकामना को हनुमान जी महाराज जल्दी से जल्दी दोस्तों पूरा कर दें दोस्तों आई हम आपको बताएंगे पूज गुरुजी के अनुसार लॉंग के और कपूर के खास उपाय के बारे में जिसे करने से आपको संकटों से मुक्ती मिलगी सुख सौभाग्य में बढ़ोतरी होगी अगर आपके जीवन में राहु केतु की चाल का बुरा असर पद रहा है तो ऐसे में आपको प्रभाव को कम करने के लिए शनिवार को डोट लॉंग का डैन जरूर करना चाहिए इससे आपको प्रभावों से बचा जा सकता है दोस्तों आर्थिक संबने के लिए आप किसी भी शनिवार के दिन हनुमान जी की मूर्ती या तस्वीर के सामने एक सर्सों के तेल का दीपक जलाएं अब हनुमान चालिसा का पाठ करें दोस्तों इस उपाय को करने से आपकी जो भी मनोकामना होती है हनुमान जी महाराज जल्दी पूरा कर देते हैं साथ इससे रूपों की तंगी दूर होगी अगर आपको किसी से अपना कम निकलवाना हो तो उसे अपने वश में करने के लिए आप शनिवार की रात को लॉंग का तोटका अपना है इसके आप साथ लॉंग अपनी हथेली में रखें अब मुठी को बंद कर लें अब जिस व्यक्ती को अपने फीवर में करना हो उसका 31 बार नाम बोले और हर बार नाम के साथ में अपनी मुठी पर भी फूंक मारे अब अगले दिन यानी की रविवार को इसे जला इससे आपका कम बन जाएगा अगर आपका बच्चा पढ़ में कमजोर है तो उसे ठीक करने के लिए आप किसी भी शनिवार के दिन ग्यारा सबूत लौंग लें इन्हें लाल कपड़े में बांध कर पूजा स्थान में रख दें और ओम बागेश्व एक माला जब करें अब रोजाना बच्चे को यह एक लौनंगक खिला दें ऐसा लगाता है ज्यारा दिनों तक करने से बच्चे की मेमोरी तेज हो जाएगी और बच्चा पढ़ में होशियार होगा अगर आपके अट जाते हैं तो आपको प्रत्येक शनिवार के दिन तेल में तीन-चार लौंग डाल कर उसका दीपक जलाना चाहिए यह घर के सबसे अंधेरे के कोने में जला है इससे आपके घर से नकारात्मक उर्जा दूर होगी साथ ही आपके हर कम बनने लगेंगे अगर आपकी नौकरी नहीं लग रही है या किसी खास कम में दिक्कत ए रही है तो आप लौंग का उपाय करें इसके लिए आप एक पीला निम्बू लेकर उसके चारों और चार लौंग घट दें अब 21 बार ओम हम हनुमते नमा मंतर का जब करें इससे आपका दोस्तों कम बन जाएगा अगर आप मानसिक रूप से परेशान रहते हैं तो इससे छुटकारा पाने के लिए रोजाना दो फिर तीन लौंग जला कर इसकी रख चैट लें इससे मैन को शांती मिलेगी अगर आप किसी महत्वपूर्ण कम के लिए जा रहे हैं तो अपने घर के में गेट पर दो लौग रख दें अब इस इससे कम में आने वाली रुकावटें दूर होंगी अगर आप अपने दुश्मन को मात देना चाहते हैं तो साथ लौ लेकर हनुमान जी के मंत्र से उसे सिध्ध कर लें अब आप उसे व्यक्ति के खाने में इन लौंग को मिला कर खिला दें इससे व्यक्ति आपके वश में हो जाएगा धन व्रिद्धी के लिए लौंग ले दो कपूर ले और पंच कडिया ले इन्हें एक साथ लाल कपड़े बांध कर हनुमान जी के चर्णों से च्छुआ कर अपने घर की तिजोरी में रख दें इससे धन की बढ़ोतरी होगी वही अगर आप मेहंत करते तो मगर आपको सफलता नहीं मिल रही है घर में कोई रहती है रिवारिक सदस्य आपस में किसी ना किसी बात पर लड़ते जगड़ते रहते हैं तो लौंगक का यहाई कारगर साबित होगा दोस्तों इसके लिए आप शनिवार के दिन शाम को पाँचंच लोग, तीन कपूर और तीन बड़ी वाली इलाइची को लेकर उसको जला दें जली हुई इन चीजों को घर के सभी कमरों में ले दोस्तों इसे पूरा जल जाने के बाद इसकी रख को ऐसा करने से घर में मौजूद नकारत्मक शक्ती का नाश होता है और धीरे धीरे सभी सदस्यों में प्रेम भाव बढ़ाने लगता है कई बार ऐसा मेहत करने के बाद भी कम पूरा नहीं हो पता है या फिर बना-बनाया कार्य एक जटका में खत्म हो जाता है मदद सकता है दोस्तों इसके लिए आप साथ शनिवार तक हनुमान जी के मंदिर में जाएं और हनुमान जी के सामने चमेली के तेल का एक दीपक जलाएं और उसमें दो लोग डल दें इसके बाद आप हनुमान चालिसा का पाठ करें और फिर आरती उतारे फिर हनुमान जी से प्रार्थना करते हुए अपनी समस्या के बारे में बताएं ऐसा करने से आपके भाग्य का दर्वाजा खुलेगा और सभी कार्य आसानी से पूरे होने लगेंगे घर या स्थल पर माता लक्ष्मी की पूजा करते समये माता को हर दिन गुलाब के फूलों के साथ दो लॉंग की काली भीट करें अगर हर दिन संभव नहीं है तो दोस्तों केवल शुक्रवार के दिन ऐसा करें इसके अलावा पंच लॉंग और कके लाल कपड़े में बांध कर उन्हें माता लक्ष्मी के चर्णों में रख दें अब पूरे विसे माता लक्ष्मी की पूजा करें इसके बाद इन चीजों को स्थान जैसे की अलमारिया तिजोरी में रख दें पूज गुरुजी के मुताबिक ऐसा करने से घर में बरकत आती है और माता लक्ष्मी का आशिरवाद बना रहता है घर में कभी भी से जो कोई भी समस्या तो दोस्तों अगर आपको पूज गुरुजी के अनुसार बता गई उपाए अच्छे लगे हो ज्यादा से ज्यादा लाइक करें शेयर करें और नीचे कमेंट बॉक्स में सच्चे मैन से जैश्री राम धाम सरकार जरूर लिखें जिससे की आपकी हर मनोकामना बालाई सरकार जल्दी से जल्दी पूरा कर दें